अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं phylum Echinodermata की class Holothuroidea को। इसमें हम स्टडी करेंगे इसका general characteristics, maintenance functions, reproduction and development को। तो सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन और जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करते हैं। अब इसके मेंबर्स को हम कॉमनली कहते हैं sea cucumbers, क्योंकि ये रिजेंबल करते हैं कुकम्बर से और ये हमें मिलते हैं हार्ड सबस्ट्रेट के ऊपर क्रॉल करते हैं और इसके अलावा ये सॉफ्ट सबस्ट्रेट के अंदर बोरो भी कर सकते हैं, मतलब इसके अंदर हाइड भी कर सकते हैं। अब इनके पास कोई आर्म्स नहीं है और ये एलोंगेटेड है ओरल एबोरल एक्सिस के अलोंग, यानी जैसे हम डायग्राम के अंदर देख सकते हैं आर्म्स इनमें एबसेंट है और ओरल और एबोरल एक्सिस के अलोंग जो है ये काफ़ी ज़्यादा एलोंगेटेड, मतलब हमें लंबे नज़र आ रहे हैं। और इनकी जो वेंट्रल साइड है वो फ्लैटेंड है, यानी वो फ्लैट है क्योंकि ये वेंट्रल साइड पे ही हमेशा लाई करते हैं, यानी सबस्ट्रेट के ऊपर वेंट्रल साइड प्रेजेंट है तो और ऊपर से हम देखें तो ऊपर से हमें इनकी डोर्सल साइड नज़र आएगी। तो क्योंकि इनके हैबिटेट की वजह से इनकी ये बायलैटरल सिमेट्री डेवलप हो चुकी है, तो इसी वजह से इसको हम सेकेंडरी बायलैटरल सिमेट्री बोलते हैं। अब ट्यूब फीट जो है वो माउथ को जो सराउंड करेंगे इनको हम बोलते हैं टेंटिकल्स। और ये इनकी जो बॉडी होती है ये थिक है, मस्कुलर है और बॉडी में कोई भी प्रोट्रूडिंग स्पाइंस या फिर पेडिसेलरी जो है वो प्रेजेंट नहीं है। एपिडर्मिस के बीनीथ ये लेयर है डर्मिस की। ऑफ कोर्स ये डर्मिस की तो लेयर नहीं है, बल्कि ये कनेक्टिव टिश्यूज़ की लेयर है जिस जिसमें जो है वो माइक्रोस्कोपिक ओजिकल जो है वो प्रेजेंट है। अब क्योंकि ये जो ओजिकल्स है ये भी माइक्रोस्कोपिक है, इसका मतलब है ओजिकल्स का बॉडी शेप को डिटरमिन करने में कोई भी एज सच फंक्शन नहीं है। लेकिन कुछ जो लार्जर ओजिकल्स हैं वो कैलकेरियस रिंग बनाते हैं ओरल एंड पे, यानी कि माउथ के अराउंड जो है यहाँ पे कैलकेरियस रिंग बनाएंगे डाइजेस्ट ओरल एंड पे डाइजेस्टिव ट्रैक के। और यही जो कैलकेरियस रिंग है ये अटैचमेंट साइड के तौर पे एक्ट करेगी कि ताकि बाकी जो बॉडी वाल के मसल्स हैं वो इसके थ्रू जो है वो अटैच हो सकें। नेक्स्ट हम देखते हैं डर्मिस के नीचे हमारे पास एक लेयर है सर्कुलर मसल्स की, और सर्कुलर मसल्स के नीचे जो है वो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स की लेयर है। अब बॉडी वाल जो है sea cucumber की, अगर हम इसको बॉयल करें और ड्राई करें तो इसको हम नाम देते हैं ट्रिपिंग का। अब ये जो ट्रिपिंग है ये एशियन कंट्रीज़ में जो है ये काफ़ी ज़्यादा खाई जाती है और इसको जो है वो फुल फूड के तौर पे भी लिया जा सकता है और इसके अलावा इसको जो है वो सॉसेज वगैरह में भी टेस्ट के तौर पे ऐड किया जा सकता है। अब इसका जो मैड्रिपोराइट है ये इंटरनल होगा और रिंग कैनाल जो है यही ऑफकोर्स इन सर्कल करती है oral end of digestive tract को, और यही जो रिंग कैनाल है इससे आगे राइज हो रही हैं पोलियन वेसिकल्स, यानी ये रिंग कैनाल है जो कि ओरल एंड को जो है वो इन सर्कल कर रही है और इसी रिंग कैनाल से बन रही है हमारे पास पोलियन वेसिकल्स। हमें पता है पोलियन वेसिकल्स का फंक्शन क्या होता है, इनका फंक्शन होता है फ्लूइड को स्टोर करना वाटर वास्कुलर सिस्टम के लिए। अब फाइव जो रेडियल कैनाल्स हैं वो ऑफकोर्स यहाँ से रिंग कैनाल से जो है ओरिजिनेट हो रही हैं, जो कि डायग्राम में नहीं शो की हुई। और यही जो कैनाल्स हैं जो टेंटिकल्स को जो कैनाल्स आती हैं ऑफकोर्स वो भी जो है रिंग कैनाल से ही ओरिजिनेट होती हैं।
अब जो sea cucumber की साइड है जो सबस्ट्रेट के ऊपर रेस्ट करती है, मतलब जो वेंट्रल साइड है, उसके ऊपर three rows of tube feet जो है वो प्रेजेंट होती हैं और टोटल हमारे पास होती हैं फाइव रोज, ठीक है। और थ्री रोज जो है वो वेंट्रल साइड पे प्रेजेंट होंगी और टू रोज जो है वो डोर्सल साइड पे प्रेजेंट होंगी, जो ज़्यादातर रिड्यूस्ड होती हैं और इवन एबसेंट भी हो सकती हैं। अब ये जो थ्री रोज वेंट्रल साइड पे प्रेजेंट है, इनका काम जो है वो अटैचमेंट में है। अब लोकोमोशन जो है वो, अब क्योंकि ट्यूब फीट का काम यहाँ पे आ रहा है अटैचमेंट के अंदर, तो इसका मतलब लोकोमोशन में ट्यूब फीट का एज सच कोई फंक्शन नहीं है, क्योंकि एक तो यह है ये ट्यूब फीट जो है वो इनके जो डोर्सल साइड पे रोज़ है वो वैसे ही जो है वो नॉन फंक्शनल होंगे या फिर रिड्यूस्ड होंगे, और दूसरा ये जो है कि ट्यूब फीट जो है ये ऑजिकल्स के साथ जो है वो कनेक्टेड नहीं होते इतने ज़्यादा। तो लोकोमोशन जो है वो बॉडी वाल की कॉन्ट्रैक्शन या बॉडी वाल मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन से ही होगी और वर्म लाइक हमें नज़र आएगी कि लोकोमोटर वेव जो है वो पास करी है along the length of the body. Next हम इनके देखते हैं मेंटेनेंस फंक्शंस को। तो मेंटेनेंस फंक्शन में सबसे पहले देखते हैं फीडिंग और डाइजेशन। अब ये जो है ये ऑर्गेनिक मैटर को ही इंजेस्ट करते हैं। म्यूकस कवर्ड टेंटिकल्स यानी टेंटिकल जो है ये ऑर्गेनिक मैटर को वाइप करने का काम करेंगे। और डाइजेस्टिव ट्रैक को देखें तो डाइजेस्टिव ट्रैक में आती है stomach, long loop intestine, rectum और एनस। अब ये जो टेंटिकल जैसे ही ऑर्गेनिक मैटर को जो है वो वाइप कर लेंगे, उसको कैप्चर कर लेंगे, तो टेंटिकल जो है वो अपने माउथ में ये थर्स्ट करेंगे, यानी माउथ में लेके जाएंगे ताकि जितनी भी फूड है वो माउथ जो है उसको वाइप कर सके। अब डाइजेशन के दौरान क्या होगा, जो सिलोमोसाइट्स है यानी ऐसे सेल्स जो कि फैगोसाइटोसिस के लिए स्पेशलाइज्ड हैं वो इंटेस्टाइनल वाल के अक्रॉस मूव करेंगे और यहाँ पे वो इंजाइम सेक्रेट करेंगे ताकि डाइजेशन जो है वो बेहतर तरीके से हो सके। इसके अलावा इनगल्फ यानी फैगोसाइटोसिस करेंगे जो भी प्रोडक्ट बनी है डाइजेशन की उसको, और इस, उसको जो है इस तरह फैगोसाइटोसिस करके बाकी जो है वो बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मटेरियल्स को। तो डाइजेस्टिव जो प्रोडक्ट थी उसकी तो हमने डिस्ट्रीब्यूशन देख ली। अब आगे हम देखते हैं कि सिलोम जो है इनकी काफ़ी ज़्यादा लार्ज होती है और ऑफकोर्स हमें पता है सिलोम को जो है वो सीलिया लाइन करते हैं phylum Echinodermata के केस में। तो यही जो सीलिया की लाइनिंग है यही फ्लूइड्स को सर्कुलेट करेगी थ्रू आउट द बॉडी, और ऑफकोर्स अगर सर्कुलेशन होगी फ्लूइड्स की तो इसका मतलब है रेस्पिरेटरी गैसेस की भी डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगी, न्यूट्रिएंट्स के भी और वेस्ट की भी। इसके अलावा यहाँ पे हेमल सिस्टम भी काफ़ी ज़्यादा वेल डेवलप्ड है और इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा चैनल्स और साइनोसिस मतलब कैविटीज़ प्रेजेंट है। और हेमल सिस्टम का जहाँ पे जो प्राइमरी फंक्शन है वो न्यूट्रिएंट्स की डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर है। अब इनका जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम ये सबसे ज़्यादा वेल डेवलप्ड है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब इनमें आते हैं एक respiratory tree, जैसे कि हम डायग्राम के अंदर देख सकते हैं ये हमारे पास है respiratory tree. अब ये जो respiratory tree है ये कंसिस्ट होता है पेयर ऑफ ट्यूब ट्यूब्स पे जो कि रेक्टम के साथ अटैच होती हैं और सारी बॉडी कैविटी के अंदर जो है इनकी ब्रांचिंग जो होती है वो प्रेजेंट होती है। अब ये देखिए ये रेक्टम से पीछे अटैच है और रेक्टम से पीछे है एनस। अब ये जो पंपिंग एक्शन ऑफ रेक्टम है वही वाटर को सर्कुलेट करता है इन ट्यूब्यूल्स के अंदर। अब क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा, अभी रेक्टम जो है ये डायलेट करेगा।
और वाटर जो है वो एनस के थ्रू रेक्टम में एंटर होगा और इस तरह जो है वो ट्यूब्यूल्स के अंदर चला जाएगा। जब वाटर ने एग्जिट करना है तो क्या होगा, ये ट्यूब्यूल्स जो है ये कॉन्ट्रैक्ट होंगे और इनके कॉन्ट्रैक्ट होने से वाटर जो है वो रेक्टम और एनस के थ्रू जो है वो बॉडी को लीव कर जाएगा। इस तरह जो है वो रेस्पिरेटरी गैसेस और नाइट्रोजनस वेस्ट जो है वो सिलोम और सी वाटर के अक्रॉस जो है वो मूव करेगा। और इस तरह जो है वो डिफ्यूजन के थ्रू सारे का सारा इन ट्यूब्यूल्स के अंदर जाएगा, मतलब सी वाटर के अंदर जाएगा और इस तरह जो है वो बाकी सारे का सारा जो नाइट्रोजनस वेस्ट और रेस्पिरेटरी गैसेज है वो डिफ्यूज़ कर जाएंगी। नेक्स्ट हम देखते हैं इनका नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम में रेडियल नर्व्स और जो रिंग कैनाल है ऑफकोर्स वो तो प्रेजेंट होगी ही। इनके अलावा टेंटिकल्स को नर्व सप्लाई भी प्रेजेंट और इसके अलावा फेरिंग्स को भी नर्व सप्लाई class Holothuroidea के केस में प्रेजेंट है। अब कुछ स्पीशीज इस तरह के हैं जिनके पास एक स्ट्रक्चर है स्टेटोसिस्ट, ये भी प्रेजेंट होता है और कुछ के पास कॉम्प्लेक्स फोटो रिसेप्टर भी प्रेजेंट हो सकता है। अब प्रीडेटर के अगेंस्ट अगर इनके अडाप्टेशंस को देखें तो वैसे तो हमें ये डिफेंसलेस ही नज़र आते हैं, मतलब कोई इतना ज़्यादा फील नहीं होता कि इनके पास कोई अडाप्टेशन होगी अपने आप को प्रीडेटर से बचाने के लिए, लेकिन इनकी जो स्किन है ये टॉक्सिन्स प्रोड्यूस कर सकती है। अब कुछ जो है ये अपने ट्यूब्यूल्स को जो है वो respiratory tree की ट्यूब्यूल्स को भी अवॉइड कर सकते हैं, मतलब बॉडी से बाहर फेंक सकते हैं प्रीडेटर को डिस्करेज करने के लिए। अब इन ट्यूब्यूल्स को हम बोलते हैं कोवेरियन ट्यूब्यूल्स, जो कि बॉडी से बाहर एवर्ट की जा सकती हैं एनस के थ्रू। और इन ट्यूब्स के ऊपर भी ऑफकोर्स स्टिकी सक्रीशंस और टॉक्सिन जो है वो प्रेजेंट होंगी ताकि वो प्रीडेटर को जो है वो इंटेंगल कर सकें। इसके अलावा बॉडी वाल के कॉन्ट्रैक्शन से क्या होगा कि बॉडी वाल के कॉन्ट्रैक्शन से रेस्पिरेटरी ट्यूब्स एक या दोनों ही बॉडी से बाहर एक्सपेल हो एक्सपेल हो सकती हैं। इसके अलावा डाइजेस्टिव ट्रैक और इवन गोनेड्स भी बॉडी से बाहर जो है वो एक्सपेल हो सकते हैं एनस के थ्रू। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एविस्ट्रेशन, और ये इसलिए किया जाता है ताकि प्रीडेटर को जो है वो डिस्करेज किया जा सके, ताकि प्रीडेटर जो है वो थोड़ी देर के लिए डरे और इस तरह ऑर्गेनिज्म को जो है वो छोड़ के भाग जाए। अब क्योंकि ये सारे के सारे स्ट्रक्चर तो भाई इसने बॉडी से बाहर निकाल दिए हैं, तो अब ये दोबारा तो इनको बॉडी में नहीं ले सकता, तो इसी वजह से जितने भी पार्ट जो हैं वो लॉस्ट होंगे उन सब की फिर दोबारा से रीजनरेशन हो जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं रिप्रोडक्शन और डेवलपमेंट को। अब ये हमारे पास होती हैं डायोशियस और इनके पास होता है सिंगल गोनेड जो कि ऑफकोर्स सिलोम के अंदर लाई करेगा, और गोनेड की जो ओपनिंग है गोनोपोर वो टेंटिकल के बेस पे प्रेजेंट होती है, बेस के पास। अब जो फर्टिलाइजेशन है ये एक्सटर्नल होगी, यानी एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के अंदर होगी, और एम्ब्रियो जो है वो डेवलप कर जाएगा प्लांकटोनिक लार्वा, यानी प्लांकटोनिक फिर से वही बात कि स्मॉल ऑर्गेनिज्म प्लांट और एनिमल को हम बोलते हैं जो कि सी की सरफेस के ऊपर फ्लोट कर सकता है या फिर सी में या फिर फ्रेश वाटर में प्रेजेंट होता है। अब प्लांकटोनिक लार्वा बनेगा इस केस में भी। अब कुछ स्पीशीज़ के केस में क्या होगा, फीमेल जो है वो एग्स को ट्रैप करेगी टेंटिकल्स के थ्रू, यानी जैसे ही एग जो है वो गोनोपोर की ओपनिंग से जो है वो बॉडी को लीव करेंगे, फीमेल फ़ौरन से उनको टेंटिकल्स के थ्रू ट्रैप करेगी, और ट्रैप करने के बाद जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगी तो फर्टिलाइजेशन होने के बाद इनको आउटर बॉडी सरफेस के ऊपर ही ब्रूड किया जाएगा।
अब सिलोमिक ब्रूडिंग भी हमें इनके अंदर नज़र आती है और सिलोमिक ब्रूडिंग में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन फिर इंटरनल होगी। अब इंटरनल फर्टिलाइजेशन किस मैकेनिज्म से होगी, ये मैकेनिज्म अभी तक अननोन है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगी और जो यंग लार्वा बनेगा वो रिलीज़ होगा बॉडी कैविटी से, बॉडी वाल से, rupture in the body wall के थ्रू, यानी ये बॉडी वाल को रप्चर करेगा और इस तरह जो है वो बॉडी को लीव करेगा पेरेंट की। अब ये जो है ये ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन के थ्रू भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं और जब ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन होगी तो लॉस पार्ट की जो रीजनरेशन है उनकी फिर हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स यदि आज की वीडियो अगर आपका इसमें से कोई क्वेश्चन है, कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मुझे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।